हेलो फ्रेंट्स ये मैद के क्वेश्चन्स हैं आपके लिए SSA CGL पेपर फर्स्ट सिप्ट के थार्ड मार्च को आपका पेपर हुआ है आज के दिन और इसके सभी के सभी मैद के क्वेश्चन्स आपके लिए यहां एबैलेवल है पीडियेफ की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखिये है वहां से आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं तो पहला क्वेश्चन है A plus B equal to 45 degree to 1 plus 10 A, 1 plus 10 B equal to क्या होगा तो इसका सोलूशन भी मैंने आपको यहां परांगे लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन आया था X equal to 4 को से plus 5 साइने B equal to 4 साइने minus 5 को से और आपसे पुछा गया था X square plus B square का वैलू क्या होगा तो आप इस cancer भी देख सकते हैं इस cancer 3 है जोग मैंने आपके लिए लिख रखा है पहले से और solution दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन है तोस्तो किसी सिलिंडर की radius का ratio दे रखा था R1 ratio R2 और ये ratio था 3 by 4 का ratio उनकी height का ratio दे रखा था H1 upon H2 equal to 4 by 9 उनके volume का ratio पूछा था उसका भी solution यहाँ पर दे रखा है 1 by 4 आपका अंसर है 6 question था question number next था किसी rectangle की अगर length को 40% increase कर दिया जाए और 20% breath को decrease कर दिया जाए तो उसके area पर क्या effect पड़ेगा तो बहुत आसान question था बहुत इजी question था next question था किसी class में boys और girls 6, 4, 0 है अगर boys और girls का ratio 5, ratio 3 है ये girls को 30 भड़ा दिया जाए तो boys की number संख्या क्या होगी next question है दोस्तो यदि किसी वर्स में 43,00 रुपे 4, 3, 00, रुपेज 2 यर में 4, 6, 4, 4, रुपेज हो जाते हैं तो उसी simple interest पर 10,104 रुपे 5 साल में कितने हो जाएंगे ये question था आपका next question है दोस्तो question number 9 profit 12% है किसी बस्तू का किसी बस्तू पर किसी article पर 12% का profit है 28% का अगर discount दिया जाता है mark price है 24% है तो उसका CP क्या होगा तो उसे भी आप यहां से check कर सकते है next question है loss दे रखा था 10% का किसी article पर और 20 रुपेज का उस पर profit है तो उसकी CP और SP पुछा था CP क्या होगा next question किसी triangle के तीनो vertex दे रखे थे ABC यद if the midpoint of A and B line is D and the midpoint of B and C line is E so what is the area of small triangle triangle BDE तो यह question आप से पूछा गया था एक question और आसान पूछा गया था यह question था algebra से X plus Y equal to 8 Y plus Z equal to 13 Z plus X equal to 17 so value निकाल नहीं थी X square upon by Z की next question next question था यद किसी काम को A करता है तो 24 दिन में V 15 दिन और C 10 दिन में कर सकता है question पूछा गया था कि यद A और B दोनों मिलकर किसी उस कार्रे को 3 दिन करते हैं उसके वाद ये चले जाते हैं तो C उसकाम को कितने दिन में पूरा करेगा next question था इस तरीके से आपको देख रहा है इस तरीके से दे रखा था एक circle दे रखा था और उस circle के angle दे रखे थे 130 degree और 110 degree और angle पूछा था C A B का angle क्या होगा ये से एंगल क्या होगा एक और question था question नमबर 15 देख सकते हैं 6 10 equal to 5 so find the value of 8 sine minus 4 को से को से minus 2 sine की value क्या होगी next question था question नमबर 16 105 x की power 4 upon 8 और कुछ value पूछी गई थी 8 से divide करने पर x की value क्या होगी जो की completely divisible हो जाए और next question था यद किसी pole अगर कोई pole दे रखा है तो उसकी pole को कोई railguardi train 12 second में पार करती है bridge को 36 second में पार करती है तो train की speed पूछी थी एक di से question पूछा गया था data interpretation से question पूछा गया था और tabular di यहां पर पूछने को आई थी तो सभी के सभी questions हो चुके हैं इसकी पीडियाप आपको description में लिंक दे रखा है वहाँ से download कर सकते हैं उमीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा thank you thank you for watching this video जैहिंचे बरत next इसी प्रकार की questions के लिए चैनल को subscribe कीजेगा